नमस्कार दोस्तों, tiwary classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में समाजभाषाविज्ञान के अंतर्गत संपर्क में भाषाएं इस टॉपिक को देखेंगे। इसके अंतर्गत बहुभाषिकता और द्विभाषिकता के विविध रूप इसको समझेंगे, कोड अंतरण और code mishran इसको समझेंगे, बहुभाषिकता से जन्मी पिजिन, क्रियोल और मिश्रित भाषाएं इस टॉपिक को भी समझ लेंगे और अंत में भाषा रक्षण, अनुरक्षण और संघर्ष इस टॉपिक को देख लेंगे। तो लॉन्ग क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक्स तो इम्पोर्टेंस है ही है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो इससे शॉर्ट क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। जैसे ये पहला वाला टॉपिक हो गया बहुभाषिकता और द्विभाषिकता के विविध रूप, इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। या फिर कोड अंतरण और मिश्रण, इससे भी पूछे जाते हैं। बहुभाषिकता से जन्मी पिजिन, क्रियोल और मिश्रित भाषाएं, इससे भी पूछी जाती है। अर्थात ये शॉर्ट क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और लॉन्ग क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों तरह से ही इम्पॉर्टेंट है। इसीलिए बेटर है कि स्किप किए बिना पूरा वीडियो देखिए ताकि इससे संबंधित सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो पहले हम लोग संपर्क में भाषाएं इस टॉपिक पर थोड़ा सा बात कर लेते हैं। आप जानते हैं कि संपर्क में आने वाली भाषाएं एक दूसरे को प्रभावित करती है। व्यक्ति भी एक से अधिक भाषाओं का प्रयोग करता है और इस संदर्भ में हम संपर्क की स्थिति को बहुभाषिकता कह सकते हैं या कहते हैं। भारत बहुभाषी देश है क्योंकि यहाँ कई भाषाएं बोली जाती है। इस बात से आप भी अवगत होंगे कि भारत में बहुत सारी भाषाएं बोली जाती है और इसी कारण हम लोग कोई एक भाषा में हमेशा चिपके नहीं रह सकते हैं। हमें अपना उन्नति के लिए और दूसरे भाषाओं का ज्ञान होना भी अनिवार्य है। और ऐसे अगर बोलिए तो त्रिभाषा का जो सूत्र है उसके अकॉर्डिंग तो हम लोग सीखते ही हैं। पहला तो अपना मातृभाषा है ही, मातृभाषा के साथ अगर राष्ट्रभाषा किसी का दूसरा है तो दस मीन्स उसको सीखना है। अर्थात अगर तेलुगु फील्ड का कोई बच्चा है तो उसका मातृभाषा तेलुगु हो गया है ना, फिर उसको राष्ट्रभाषा सीखना है जो कि हिंदी है ना, और उसको एक अन्य भाषा भी सीखना पड़ता है जिसमें मुख्यतः अंग्रेजी पर लोग ध्यान देते हैं। अर्थात ये हुआ कि भारत जैसे बहुभाषी देशों में अलग-अलग भाषाओं को सीखना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। भारत देश विविध सांस्कृतिक परंपराओं के साथ-साथ विविध भाषिक समुदायों का भी देश है। वैश्वीकरण की प्रक्रिया में पूरा देश ही नहीं वरन संपूर्ण विश्व के बीच की दूरियां भी नहीं के बराबर हो चुकी है, अर्थात बहुत कम हो चुकी है।
सूचना एवं प्रौद्योगिकी के विकास ने इस प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। फलतः आपसी संपर्क से भाषाओं के बीच संघर्ष और सम्मिश्रण दोनों ही अनिवार्य है। उदाहरण स्वरूप आज भारत में हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी का धड़ल्ले से प्रयोग कोड मिश्रण का सफल प्रयास है, है ना। कोड मिश्रण अर्थात उस भाषा में दूसरे भाषा के शब्दों को मिला देना, इसी को क्या कहते हैं, कोड मिश्रण। जैसे हम लोग सिंपली बोलते हैं प्लीज़ आओ ना, तो यहाँ पे प्लीज़ शब्द क्या हो गया, वो घुसा दिया गया है हिंदी वाक्य के बीच ना। तो इसी तरह का प्रयास को क्या कहते हैं, कोड मिश्रण कहते हैं, है ना। अतः द्विभाषिकता की स्थिति उत्पन्न हो ही जाती है, अर्थात एक भाषा में जब क्या कर रहे हैं, दूसरे भाषा के शब्दों को सम्मिलित कर रहे हैं तो ना। दो या दो से अधिक भाषाओं के प्रयोग की दक्षता, ये क्या हो गया, ये हो गया बहुभाषिकता का संकेत। अर्थात जब दो भाषाओं को मिलाते हैं तो द्विभाषिकता, और दो से अधिक भाषाओं का जब प्रयोग करते हैं तो उसको क्या कहते हैं, बहुभाषिकता कह सकते हैं। अब बहुभाषिकता और द्विभाषिकता के विविध रूप, इस टॉपिक को देख लेते हैं। बहुभाषिकता तथा द्विभाषिकता एक ऐसी भाषिक स्थिति है जिसमें व्यक्ति में दो या दो से अधिक भाषाओं के प्रयोग की क्षमता विद्यमान रहती है। व्यक्ति बाल्यावस्था में जिस भाषा का अधिगम करता है उसके अतिरिक्त अन्य भाषा का भी प्रयोग उसकी सामाजिक, शैक्षणिक, व्यावसायिक, वैश्विक परिदृश्य आदि के कारण आवश्यकता बन जाती है। अतः द्विभाषिकता की अवस्था हमेशा से ही समय की मांग रही है, है ना। अर्थात आपको कुछ भी करना है, शिक्षा प्राप्त करना है, व्यावसायिक ज्ञान प्राप्त करना है, है ना, तो या फिर वैश्विक परिदृश्य का बात करें तो कुछ भी हो तो आपको एक से अधिक भाषाओं का ज्ञान होना अत्यावश्यक है। समानाधि समानाधिकृत द्विभाषिक प्रयोक्ता दो भाषाओं को स्वतंत्र रूप से प्रयोग में लाते हैं और उनके व्यवहार में दोनों भाषाएं दो भिन्न प्रकार की संस्कृतियों एवं जीवन दृष्टि की अभिव्यक्ति का साधन बन जाती है, है ना। द्विभाषिकता एवं बहुभाषिकता के विविध रूपों को बाह्य एवं आंतरिक ऐसे दो भागों में विभाजित किया जा सकता है, है ना। जब बाह्य रूप की बात करते हैं तब इसका संबंध अन्य भाषा प्रयोग से होता है तथा अन्य भाषाई दक्षता से होता है, जिसमें प्रयोक्ता अपनी मातृभाषा के अलावा किसी दूसरी देशी भाषा में कौशल प्राप्त करने के अलावा किसी दूसरी देश प्रभाव में अपनी मातृभाषा के अतिरिक्त किसी विदेशी भाषा में भी जब दक्षता प्राप्त कर उसका प्रयोग करने लगता है। तो ये हो गया आपका बाह्य कारक, अर्थात इसमें क्या है, मातृभाषा के अतिरिक्त देशी भाषाओं का प्रयोग और अगर आवश्यक हो तो विदेशी भाषाओं का प्रयोग करने में वो दक्ष बन जाता है, है ना। ये हो गया बाह्य कारक में, है। और अगर इसका आंतरिक रूप का बात करें तो द्विभाषिक प्रयोग के आंतरिक रूप में प्रयोक्ता दो विभिन्न बोलियों तथा उच्च भाषा एवं निम्न भाषा का प्रयोग करता है, जिसमें उच्च भाषा का प्रयोग साहित्यिक लेखन, अध्यापन, रेडियो वार्ता आदि के रूप में करता है, जबकि जो निम्न भाषा है वो क्या है, घर में बोलने के काम में आता है, या फिर कह सकते हैं कि लोगों के बीच आत्मीयता का संबंध स्थापित करने के लिए महत्वपूर्ण है, है ना। अगर इसको एग्जाम्पल के द्वारा समझा जाए तो जैसे हिंदी है ना, हिंदी का ही एक बोली है भोजपुरी, है ना, जो आपको बिहार के कुछ प्रांतों में, उत्तर प्रदेश में अधिकतर मिल जाएंगे। तो उनका बोली है भोजपुरी, अर्थात ये आपस में जो बातचीत करते हैं वो भोजपुरी में करते हैं, लेकिन इसका जो मुख्य भाषा है वो है हिंदी, है ना। तो यहाँ पे क्या हो गया, जो उच्च भाषा का नाम हो गया ये आ गया आपका हिंदी, और निम्न भाषा में क्या कह सकते हैं, वो भोजपुरी को कह सकते हैं, है ना। निम्न भाषा को आप बोली भी कह सकते हैं। तो ऐसे बातचीत में प्रयोग हो रहा है भोजपुरी का, और जब लिखने का बात हो, है ना, या फिर अध्यापन का बात हो तो उस समय किसका प्रयोग हो रहा है, तो हिंदी का प्रयोग हो रहा है। तो इस तरह का जो रूप हुआ इसको क्या कहते हैं, आंतरिक रूप, है ना, अर्थात भाषा के अंदर ही बोलियों का ज्ञान, अर्थात है ना, ये हो गया। और जब बाह्य रूप हो गया तो बाह्य रूप क्या हो गया कि अपनी मातृभाषा के अलावे दूसरी देशी भाषाओं का ज्ञान प्राप्त करना या फिर विदेशी भाषाओं का ज्ञान प्राप्त करना, है ना। अब अगला टॉपिक देखते हैं, कोड अंतरण और मिश्रण, है ना। तो भाषिक अभिव्यक्ति के संदर्भ में प्रयोक्ता जब किसी एक भाषा के अंतर्गत किसी दूसरी भाषा के वाक्य का प्रयोग कर देता है तब उसे कोड अंतरण कहते हैं, है ना। अर्थात जिसमें पूरा का पूरा वाक्य ही दूसरे भाषाओं से लिया जाता है, है ना, तो उसको कहते हैं कोड अंतरण। आजकल इंग्लिश का प्रयोग इसी तरह का है, आप इसको बखूबी देखते होंगे। जैसे एक एग्जाम्पल से ये और अधिक स्पष्ट हो पाएगा। जैसे आज आपका काम नहीं हो पाएगा, then you can go now, ठीक है, अर्थात क्या हो गया, ये पहला वाक्य जो है ये पूरा पूरा हम लोग हिंदी में बोले, लेकिन जो इसी का सेकंड पार्ट है then you can go now, ये पूरा पूरा क्या बोल दिए हम, इंग्लिश में बोल दिए। तो क्या हो गया कि पूरा का पूरा वाक्य ही इसमें मिला दिए। तो इस तरह की प्रक्रिया को कहते हैं कोड अंतरण, है ना। द्विभाषिक की इस स्थिति में प्रयोक्ता एक भाषा में दूसरी भाषा का पूरा वाक्य अथवा वाक्यबंध मिला देता है, है ना। इस प्रकार का प्रयोग प्रयोक्ता की अन्य भाषा में दक्षता का परिचायक है। यह प्रयोग अधिकांशतः शिक्षित व्यक्तियों के द्वारा होता है, है ना, अर्थात जिसको ऐसे दूसरे भाषाओं का ज्ञान है। और अगर कोड मिश्रण के बात करें तो इसमें क्या है कि प्रयोक्ता दो या अधिक भाषाओं के शब्दों, पदबंधों, उपवाक्यों आदि का मिश्रण करता है, अर्थात इसमें पूरे वाक्य का मिश्रण नहीं होता है ना। तो इस प्रकार का प्रयोग आजकल क्या है, बोलचाल की भाषा में धड़ल्ले से हो रहा है। जैसे हम लोग कहते हैं कि सक्सेस होने के लिए हार्डवर्क करना होगा। अब बोलिए यहाँ पे सक्सेस या हार्डवर्क ये तो अंग्रेजी के शब्द आ गए हैं और बाकी जो है वो हिंदी के शब्द हैं। तो इस तरह का जब मिश्रण हो, है ना, जब शब्दों का मुख्य रूप से मिश्रण हो तो उसको कहते हैं कोड मिश्रण, ठीक है। आज के परिवेश में कोड मिश्रण एक स्वाभाविक प्रयुक्ति के रूप में मिल जाती है, जिसमें शिक्षित, अशिक्षित, अमीर, गरीब, वयस्क, बच्चे सभी शामिल हैं। कई बार प्रयोक्ता की मातृभाषा में भी अन्य भाषा के कोड मिश्रित हो जाते हैं तथा उनका प्रयोग भी अत्यंत सहज रूप में प्रचलित हो जाता है, है ना। जैसे हिंदी में अंग्रेजी के कोडों का मिश्रण, प्लीज़ चलो ना, हाँ आजकल जॉब कर रहा हूँ, तो ये जो वर्ड बीच में जॉब आ गया, पहला वाला में प्लीज़ आ गया। वैसे ही मुझे नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से पिकअप कर लेना, तो यहाँ पे पिकअप वर्ड जो आ गया, तो ये सब क्या है, ये अंग्रेजी के शब्द है जो हिंदी वाक्यों के बीच में आ गया है, तो इसी को क्या कहते हैं, तो इसी को कहते हैं कोड मिश्रण, ठीक है। वस्तुतः कोड अंतरण और कोड मिश्रण का प्रयोग बहुलता के साथ मिलता है, लेकिन इसमें भी एक व्यवस्था मिलती है जो वाक्य संरचना को उपयुक्त बनाए रखने में तथा संप्रेषण की पूर्णता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, है ना। जैसे पहले हम लोग बोले ना कि प्लीज़ आओ ना, है ना, इसी को अगर कहते कृपया कम ना, है ना, तो क्या हो जाता, ये अर्थपूर्ण नहीं लगता है, ये अच्छा नहीं लगता है। अर्थात क्या है, ये भी एक व्यवस्था है जिसमें क्या है, वाक्य का जो संरचना है उसको ठीक बनाए रखना जरूरी है, तभी इसका अर्थ क्या होगा, खूबसूरत हो पाएगा। अब देख लेते हैं बहुभाषिकता से जन्मी पिजिन, क्रियोल और मिश्रित भाषाएं। ये शब्द सब सुन के भले ही लग सकता है कि क्या क्या शब्द है ना, लेकिन क्या है, ये भी बहुत ही आसान है। पिजिन एक संक्रमण प्रक्रिया से उत्पन्न भाषा है जो बहुभाषिक समुदाय के परस्पर संपर्क का परिणाम है, है ना। अर्थात पिजिन दो भाषाओं के संपर्क से उद्भूत वे भाषाएं हैं जो भाषिक समुदाय में परस्पर विचार विनिमय की आवश्यकता को लेकर उत्पन्न होते हैं। अर्थात जब दो भाषाभाषी कोई एक जगह में रहते हैं तो उनके भाषाओं का क्या हो जाता है, मिश्रण हो जाता है ना। एक और भाषाई स्तर भिन्न होने के कारण तथा दूसरी ओर विचार विनिमय की प्रबल आवश्यकता के कारण दोनों ही समूह अपनी अपनी भाषाओं को व्याकरणिक संरचना की शुद्धता की प्रति दुराग्रह त्याग कर पारस्परिक बोधगम्यता के लिए जिस भाषा को जन्म देते हैं उसकी संरचना उसकी अपनी मूल भाषाओं की संरचना से कहीं अधिक सरल और संक्षिप्त हो जाती है और भाषा के इसी रूप को पिजिन की संज्ञा से अभिहित किया गया है। ये शायद परिभाषा थोड़ा सा बड़ा हो गया ना, इसको अगर सामान्य रूप से समझने का प्रयास किया जाए तो आप कह सकते हैं कि जब दो भाषा भाषी मानिए रह रहे हैं, एक ही मोहल्ले में रह रहे हैं, एक ही टोला में रह रहे हैं ना, तो दोनों को ही क्या है, एक दूसरे से बात करना ज़रूरी है, एक दूसरे से मेल मिलाप बढ़ाना ज़रूरी है, लेकिन दोनों का ही क्या है, भाषा है वो अलग-अलग है। तो ऐसे में क्या करते हैं, दोनों सहजता के लिए ना, सहजता के लिए दोनों भाषा भाषी अपने भाषा के प्रति दुराग्रह को त्याग कर कि मेरा भाषा का शुद्धता बना रहे, ये सब बातों को भूल कर, है ना, दोनों भाषाओं से मिला जुला एक ऐसा भाषा तैयार कर लेते हैं जो थोड़ा सा सरल होता है, संक्षिप्त होता है, और वे अलग-अलग भाषा भाषी लोग आपस में क्या कर सकते हैं, इससे बातचीत करते हैं। तो इस प्रकार के भाषाओं को पिजिन की संज्ञा दी गई है, है ना, ये अर्थात इसी को पिजिन कहा गया है, ठीक है। तो पिजिन का जन्म संप्रेषणीयता की आवश्यकता के कारण होता है और चूंकि संप्रेषणीयता की आवश्यकता एक निश्चित व्यवहार क्षेत्र तक ही सीमित रहती है, अतः किसी भी मातृभाषा बनने में ये असमर्थ होती है, है ना। अर्थात जिस क्षेत्र में ये सिचुएशन तैयार हो रहा है, हाँ, उसी क्षेत्र में ये बोली जाती है, अर्थात ये किसी का मातृभाषा नहीं बनता है, है ना।
यह एक भाषा के दबाव के फलस्वरूप उत्पन्न क्या है, सरलीकृत भाषा है। अतः यह एक मिश्रित भाषा नहीं है, है ना। अर्थात इसमें आप कोड मिश्रण नहीं कह सकते हैं, है ना, एक सरलीकृत भाषा है। इस प्रकार जब यही पिजिन, है ना, अब दूसरा कॉन्सेप्ट आ रहा है ना, क्रियोल का कॉन्सेप्ट आ रहा है ना। जब यही पिजिन किसी क्षेत्र में बहु बहुप्रचलित होकर मातृभाषा के रूप में स्वीकृत हो जाए तब उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं क्रियोल, है ना। जब क्या हो जाए, यही ज़्यादा प्रचलित हो जाए, अर्थात पिजिन ही ज़्यादा प्रचलित हो जाए, अब उस क्षेत्र के लोगों का मातृभाषा ही वो भाषा बन जाए, तब उसको कहते हैं क्रियोल, ठीक है। क्रियोल एक प्रकार की आवश्यकताजन्य भाषा है जो पिजिन के रूप में उत्पन्न होकर प्रगति के चरमोत्कर्ष क्रियोल का रूप धारण करती है। यहाँ क्रियोल का अपना जनसमुदाय होता है तथा इसके मानकीकरण का प्रश्न उपस्थित होता है। अतः जहाँ पिजिन को कोई भाषा न कहकर भाषा रूप कह सकते हैं, जबकि क्रियोल एक भाषा होती है। तो स्पष्ट हो गया दोनों में अंतर, है ना। उदाहरण स्वरूप पिजिन भाषा के रूप जैसे कि चीनी पिजिन अंग्रेजी, मलेशियन पिजिन अंग्रेजी, बम्बैया हिंदी, कलकतिया हिंदी, है ना, आदि। एवं अगर क्रियोल का रूप बात की बात करें तो जैसे कैलिफोर्निया की गुहाल अंग्रेजी तथा मॉरिशस की क्या है, होशियन फ्रांसीसी आदि, है ना। अब जो आज का जो नेक्स्ट टॉपिक है, या फिर आप कह सकते हैं लास्ट टॉपिक है, वो है भाषा, जिसमें क्या पढ़ेंगे, भाषा क्षरण, अनुरक्षण और संघर्ष, है ना। तो नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, क्षरण अर्थात क्या आ जाना, कोई एक पर्टिकुलर भाषा धीरे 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 क्या हो जाना, खत्म हो जाना, उसको कहते हैं। अनुरक्षण अर्थात उस भाषा को बनाए रखना, उसको अनुरक्षण कहते हैं, अर्थात उसका रक्षा करना, है ना। और संघर्ष ये क्या हुआ, जैसे दो भाषाएं हैं या दो से अधिक भाषाएं हैं, उसका आपस में क्या है, वर्चस्व कायम करने का जो संघर्ष है, अर्थात ये भाषा श्रेष्ठ है, ये भाषा श्रेष्ठ है ना, ये भाषा खत्म होके अब इस भाषा को स्थापित करना है, तो इस तरह का जो एक बात है वो आ जाता है भाषा संघर्ष में ना। तो भारत जैसे बहुभाषी देश में ये क्रिया तो निरंतर रूप से चलती ही रहती है। तो भाषा एक जटिल सामाजिक प्रक्रिया है जिसमें परिवर्तन अनिवार्य रूप से होते रहते हैं। समाजभाषाविज्ञान में भाषा के सभी प्रकार के विचलनों का अध्ययन किया जाता है तथा भाषा के जीवंत रूप, चाहे वो व्याकरणिक मानदंड पर सही नहीं भी उतरे, को भी अध्ययन एवं विश्लेषण का केंद्र मानता है।
भाषा परिवर्तन में जहाँ एक और भाषा क्लिष्टता से सरलता की ओर अग्रसर होती है, वहीं कभी-कभी बहुभाषिकता आदि कारणों से भाषा विलुप्त भी हो जाती है, है ना। तो विलुप्त होना अर्थात क्षरण होना, है ना। तो भाषा की यह विलुप्ति उसका नष्ट होना नहीं, बल्कि उसके स्वरूप में मात्रात्मक परिवर्तन का द्योतक है ना। उदाहरण के तौर पर आज पाली, प्राकृत आदि भाषाएं अपने रूप में परिवर्तन के कारण अस्तित्व में ही नहीं है। अर्थात पाली और प्राकृत के शब्दों का प्रयोग तो हम लोग आज तक करते हैं ना, लेकिन जो उस भाषा का अपना संरचना था, है ना, उसका पूरा पूरा क्या हो गया है, परिवर्तन आ गया है। इसीलिए आज ये भाषा अस्तित्व में ही नहीं है, है ना। तो समाजभाषाविज्ञान में समाज में प्रचलित भाषिक कोडों का विश्लेषण होता है, न कि इतिहास के गर्भ में छिपी विलुप्त भाषाओं का, है ना। इसी प्रकार कई भाषाएं द्विभाषिक अथवा बहुभाषिक कारणों से अपना अनुरक्षण भी करती है। तो क्षरण जो हो गया अर्थात नष्ट हो जाना, पाली, प्राकृत इन भाषाओं का उदाहरण आप कह सकते हैं। और यहाँ पे जब अनुरक्षण का बात हो तो ये कहा जा रहा है कि द्विभाषिकता या बहुभाषिकता के कारण से कभी-कभी क्या होता है, भाषाओं का अनुरक्षण भी हो जाता है। हालांकि ये अनुरक्षण प्रक्रिया कुछ स्वरूपगत परिवर्तन के साथ ही संभव हो पाता है। उदाहरण स्वरूप जैसे हिंदी और मराठी भाषा से उत्पन्न मराठी हिंदी में, ठीक है, देखिए उदाहरण के द्वारा ये स्पष्ट होगा। जैसे हिंदी का शब्द है वो नहीं जाएगा, है ना, वही अगर मराठी का बात करें तो इसे कहा जाता है ते येलार नहीं। हम्म, अब मराठी हिंदी में इसको क्या कहा जाता है कि वो आएगा नहीं, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि दोनों भाषाओं का मिश्रण हो गया। इसी प्रकार तमिलनाडु से भी एक हजार वर्ष पहले कर्नाटक में जा बसे तमिल भाषियों ने तमिल को सुरक्षित रखा और वे संकेती उसे कहते हैं, है ना। तो भाषाओं में संघर्ष की स्थिति बहुभाषिक समाज में अनिवार्य रूप से होती रहती है। यहाँ तक कि एक भाषा के अंतर्गत विभिन्न बोलियों के बीच में भी संघर्ष तेजी से चलता है, जो कभी-कभी शब्द, क्रिया अथवा वाक्य तक प्रभावित करता है, है ना। उदाहरण स्वरूप दिल्ली की हिंदी भाषा में उसने अपना काम करा होगा, है ना। बहरहाल भारतीय भाषाओं के बीच संघर्ष की ये स्थिति अत्यंत ही सहज एवं सकारात्मक रूप से प्रयोक्ता एवं श्रोता को स्वीकार्य होती है। आज हिंदी एवं अंग्रेजी का संघर्ष अत्यंत ही विडंबनापूर्ण है, जिसमें मातृभाषा हिंदी की स्थिति को बनाए रखने एवं विभिन्न प्रयुक्तियों के संदर्भ में अनेक सरकारी संस्थाएं कार्य कर रही है।
तो इस प्रकार ये हम लोग देख लिए कि किस तरह से भाषाओं का क्षरण होता है, अनुरक्षण होता है और संघर्ष की स्थिति उत्पन्न होती है। तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। बहुत जल्द इससे आगे के पार्ट का वीडियो लेके आएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं। साथ ही अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।